ये कहानी एक सत्य गट्णा पर आदा दी और इसकी कहानी कुछ इस तरह है इस कहानी में अमन एक सिधा साधा लगता जो मेहनर्च कमाने में जाना हरीस जो एक सिगनल पर पीख हमाना अरे ये क्या है घड़ी एला इजर पराता में दो मिला का चुड़ी आज़ी कोई बात नहीं ठीक कर वा लेना तो रुप्या लगेगा और चाशों में बेद देना और हम फिर फिप्टी फिप्टी कर लेंगे दूना आदा दाड़ी ब्रिजेज भाई यहां के नामचीन बिजनेस में ये बहुत उन्होंने हरीस को जब दान दे रहे थे तब हरीस ने पैसे लेने की जगह उन्हें अपने मित्र अमन को काम पे रखने के लिए कहां कि फिट मुझे पैसे नहीं चाहिए मेरा एक मित्र है आप उसको काम पे ले लो अमन जो चाही की दुकान पे और खाने के डवे पे काम करके अपने रोजगारी चला जाता अमन जो सकता है गुल्लू हरिस की चुगली करता है उसकी वज़े से बीखारी गैंग के मेंबर हरिस को वहाँ से निकाल देते हैं इस हद्से के बाद हरिस की जिन्दगी उनकी गैंग से जुदा हो गई पर उसकी वज़े से अमन जो काफी मेहंदी लड़का था उसको उस सेथ ने अपने यहाँ जौपे रख लिया पर वो अच्छे से काम करके अपनी जिन्दगी पसार कर रहा है झाले घाँ झाले घाँ सबस्य से जिलस्त था हो झाले उनकी था झाले है झाले जाँ झाले चीस झाल झाल कामकाट केसे चल रहा है मुझे थोड़ा पैसे की ज़रूरत दे अच्छा ठीक है ले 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 कोई बाद में जिवस्ति भी घड़ी की देने आ हापर क्यों चीए क्या बताओ भाई तो फ्रेंड्स हरिस कह रहा है कुछ लोग के सवक्तों सडक पे थूपना सिगनल तोड़ना और कभी कभी अपनी कार से किसी की जान ले लेना जब एक मामूली हरिस एक महेंती अमन को काम पे लगा सकता है तो